Hi everyone, welcome back. My name is Galaxy Parmar और आज है हमारा लेक्चर नंबर 8 जिसमें हम लोग practice set 2.2 को खत्म करने वाले हैं। जैसे कि आप लोग को पता होगा कि लेक्चर नंबर 7 में मैंने आपको एप्लीकेशन ऑफ Pythagoras theorem बता दिया है, राइट। तो आज हम लोग, अ, जो ये एप्लीकेशन ऑफ Pythagoras theorem है इसके रिलेटेड जो क्वेश्चंस है हमारे प्रैक्टिस सेट में, that is question number 3 and question number 5, ये दोनों क्वेश्चन आज हम लोग करने वाले हैं। तो एक बात मैं बता देती हूँ कि ये जो क्वेश्चन नंबर 3 और क्वेश्चन नंबर 5 है भाई, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, तो प्लीज इसको निग्लेक्ट मत करना और आज का वीडियो आराम से आप देखो और जब एक बार देख के हो जाएगा तो उसके बाद एक बार खुद से आप जरूर इसको सॉल्व करना, ठीक है। थोड़े से बड़े हैं लेकिन मेरी मानो तो बहुत इजी है। तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो I hope आपको एप्लीकेशन ऑफ Pythagoras theorem आता होगा, अगर नहीं आता है तो प्लीज पहले वो सीख के आ जाओ, उसके बाद ये क्वेश्चन नंबर 3 को अटेम्प्ट करना। तो चलो हम लोग थर्ड वन स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखो थर्ड वन क्या दिया है, इन द फिगर, ये है हमारे पास फिगर, जो सेगमेंट पीएस है that is a median of triangle PQR। तो यहाँ पे क्या बोला है कि ये जो पीएस है, ये देखो ये जो सेगमेंट पीएस है ये क्या है, मीडियन है, किसका, ट्रायंगल पीक्यूआर का। तो अभी आप ही बताओ कि अगर सेगमेंट पीएस मीडियन है तो आपको पता होगा कि ये जो पॉइंट एस है, ये जो पॉइंट एस है वो क्या हो जाएगा, फिर हमारा मिड पॉइंट हो जाएगा। किसका मिड पॉइंट हो जाएगा, कौन से साइड का मिड पॉइंट हो जाएगा, साइड क्यूआर का मिड पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। आपको मीडियन और मिड पॉइंट का कनेक्शन पता ही होगा जब मैंने अपोलोनियस थ्योरम कराया था तब, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे देखो ये सेगमेंट पीएस अगर मीडियन है तो इसका मतलब एस जो है वो मिड पॉइंट है, किसका मिड पॉइंट है, क्यूआर का मिड पॉइंट है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं क्या दिया है। यहाँ पे क्या दिया है, ये जो पीटी है यहाँ पे जैसे कि देख सकते हो ये सेगमेंट पीटी जो है वो क्या है, परपेंडिकुलर है किसको, सेगमेंट क्यूआर को। क्यूआर मतलब ये वाला सेगमेंट हमारा क्यूआर। तो जैसे कि आप देख सकते हो पीटी और क्यूआर ये दोनों सेगमेंट एक दूसरे को क्या है, परपेंडिकुलर है, ये भी हमको गिवन में है। तो हमको क्या करना है, ये दोनों जो, अ, इक्वेशंस है इनको प्रूव करना है। तो सबसे पहला इक्वेशन अगर आप देखोगे तो क्या दिया है, P R square is equal to P S square plus Q R into S T plus Q R upon two the whole square, ठीक है। अभी आपको कुछ समझ में भी नहीं आ रहा होगा कि यार ये क्या प्रूव करने बोल दिया, हमको तो कैसे आएगा, और बच्चे घबरा जाते हैं। तो आपको देखो बिल्कुल भी नहीं घबराना है, आपको बस क्या यूज करना है पता है, आपको बस यहाँ पे इस क्वेश्चन में एप्लीकेशन ऑफ Pythagoras theorem लगाना है और आपको जो प्रूव करना है वो मिल जाएगा। लेकिन अब आप मुझे बोलोगे कि एप्लीकेशन क्यों अप्लाई करना है, अपोलोनियस भी तो अप्लाई हो सकता है ना, क्योंकि देखो मैंने आपको, देखो याद करो एक मिनट, वीडियो तो चालू किया है ना, हाँ देखो मैंने आपको कीवर्ड याद करने को बोला था। कीवर्ड क्या था कि अगर मान लो कि क्वेश्चन में क्या दिया है, मीडियन दिया है या फिर क्या दिया है, मिड पॉइंट दिया है, तो मतलब आप क्या यूज करोगे, अपोलोनियस थ्योरम यूज करोगे, ठीक है। और सेकेंड थिंग मैंने क्या बताया था कि अगर मान लो कि हमको परपेंडिकुलर सेगमेंट दिया है, परपेंडिकुलर सेगमेंट दिया है, तो मैंने क्या बोला था कि आप तब क्या यूज करना, application of Pythagoras theorem use करना। तो अभी आप कंफ्यूज हो गए होंगे क्योंकि इस क्वेश्चन में आपको मीडियन भी नजर आ रहा है और परपेंडिकुलर भी नजर आ रहा है, तो अब आप कंफ्यूज हो गए होंगे कि यहाँ पे अपोलोनियस थ्योरम यूज करें कि APPLICATION यूज करें। तो मैं क्या बोल रही हूँ, यहाँ पे APPLICATION यूज करो। अब आप बोलोगे कि आपको तो दीदी पता है कि यहाँ पे APPLICATION यूज करना है, बट हमारे एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आया तो हमको कैसे पता चलेगा कि APPLICATION ही यूज करना है। तो आपको है ना थोड़ा सा ध्यान देना है, ये जो प्रूफ that दिया है उस पर जरा सा आप नजर डालो। तो प्रूफ that में अगर देखोगे तो ऐसा जो होता है ना, ऐसा इक्वेशन जो है ना वो APPLICATION में आता है। तो अपोलोनियस में अगर आप ध्यान देखोगे तो अपोलोनियस में क्या होता है, देखो अपोलोनियस जब मैंने कराया था आपको पता होगा, देखो अभी ये देखो यहाँ पे ये APPLICATION है, तो APPLICATION में देखो थोड़ा सा लंबा इक्वेशन मिलता है, थोड़ा सा लंबा इक्वेशन होता है। और अपोलोनियस जो है ना वहां पे है ना, अ, दोनों साइड में क्या होता है, इक्वल इक्वल होता है। जैसे कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी दो साइड, यहाँ पे भी ऐ-, ऐसा मतलब दो सेगमेंट्स है और यहाँ पे भी क्या है, दो सेगमेंट्स है, ये अपोलोनियस है। और जब आप APPLICATION को थोड़ा सा नजर में डालोगे तो APPLICATION में क्या होता है कि लेफ्ट हैंड साइड सिर्फ एक ही साइड होती है और राइट हैंड साइड कुछ लंबा सा होता है, लंबा सा। तो इसलिए अगर यहाँ पे ये क्वेश्चन में देखोगे तो यहाँ पे जो प्रूव करना है वो थोड़ा सा लंबा सा है। तो यहाँ पे देखो आपको लेफ्ट हैंड साइड में एक ही साइड नजर आएगी और सब कुछ क्या है, राइट हैंड साइड में है, राइट हैंड साइड थोड़ा सा लंबा है। तो ऐसा यूज है ना APPLICATION, मतलब ऐसी चीज है ना APPLICATION में जल्दी मिलती है। तो ये मतलब ये क्वेश्चन APPLICATION वाला है। तो आप बोलोगे कि मीडियन क्यों दिया है यहाँ पे, तो मीडियन भी काम आएगा, आप टेंशन मत लो, थोड़ा सा उसका रोल है बट ज्यादा रोल नहीं है। यहाँ पे इस क्वेश्चन में APPLICATION से सॉल्व करोगे ना तो ज्यादा जल्दी हो जाएगा, ठीक है। तो चलो हम इस दोनों को प्रूव करेंगे, तो बिल्कुल भी टेंशन मत लेना, आप बिल्कुल टेंशन मत लो, बहुत इजी है। पहले आप देखो ये फर्स्ट वन, फर्स्ट वन देखेंगे तो अभी देखो आपको पता होगा कि APPLICATION हम लोग दो टाइप ऑफ ट्रायंगल के लिए यूज करते हैं, एक होता है एक्यूट एंगल और एक होता है ऑब्ट्यूज एंगल। अब आप बोलोगे कि हमको यहाँ पे ये जो हमारा पहला जो हमको प्रूव that करना है ये हम कौन से ट्रायंगल के लिए अप्लाई करेंगे, ये सब आपके दिमाग में चल रहा होगा। तो आप याद करो कि मैंने आपको बताया था एक्यूट के टाइम पे क्या होता है, माइनस आता है, और ऑब्ट्यूज के टाइम पे क्या होता है, प्लस होता है। तो यहाँ पे सब कुछ प्लस में है, तो मतलब यहाँ पे हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे हमको ऐसा ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल चूज करना पड़ेगा जिससे हमको ये वाला जो हमारा इक्वेशन है वो मिल जाए, ठीक है। और वैसे ही जो सेकेंड क्वेश्चन है, सेकेंड जो हमको प्रूव करना है, ये हमको क्या करना पड़ेगा, एक्यूट एंगल ट्रायंगल में, अ, एक्यूट एंगल ट्रायंगल में हम APPLICATION अप्लाई करेंगे ना तब ये मिलेगा, क्योंकि देखो यहाँ पे माइनस है और याद करो माइनस वाला एक्यूट एंगल ट्रायंगल के केस में आता है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा मैंने आपको हिंट दे दिया है। पहला वाला ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल चूज करना है, सेकेंड वाला एक्यूट एंगल ट्रायंगल में हम लोग अप्लाई करेंगे, ठीक है। चलो अभी हम लोग आ जाते हैं, पहले सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। धीरे धीरे समझना, अगर आपके देखो बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है ना तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होगा।
तो बेसिक कॉन्सेप्ट फटाफट क्लियर कर लो, ठीक है। चलो सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखो मैंने बताया था कि ये जो हमारा पीएस है, यहाँ पे अगर आप देखोगे ये पीएस जो है वो क्या है, मीडियन है। तो यहाँ पे लिखा है segment PS is the median of the triangle PQR। अगर देखो सेगमेंट पीएस मीडियन है तो हम बोल सकते हैं कि ये जो एस है वो क्या होगा, मिड पॉइंट होगा, किसका, क्यूआर का। तो यहाँ पे देखो वही लिखा है therefore point S is the mid point of segment QR। तो अगर ये एस क्या है, मिड पॉइंट है, तो आप ही बताओ कि यहाँ से क्या मिलेगा। यहाँ से एक बहुत खूबसूरत सा इक्वेशन मिलेगा, यानी कि यहाँ से हमको क्या मिलेगा कि ये जो क्यूएस है और ये जो एसआर है ये दोनों इक्वल हो गए। तो यहाँ पे लिख दिया कि QS is equal to SR और ये दोनों किसके इक्वल हो गए, तो यहाँ पे देखो ये जो क्यूएस है और ये जो एसआर है that will be equal of, that will be equal to what, half of QR. QR के हाफ हो गए दोनों, दोनों, है ना, बहुत इजी है। अभी देखो कुछ बच्चों को यहाँ पे समझ में नहीं आया होगा, उनको लगा होगा अरे ये क्या करा दिया, कुछ समझ में नहीं आया। देखो बच्चा एस मिड पॉइंट है, अगर एस मिड पॉइंट है तो मतलब हमने पहले क्या बोला कि ये जो क्यूएस है और ये जो एसआर है ये दोनों इक्वल हो गए, है ना, मिड पॉइंट की वजह से ये क्यूएस और एसआर इक्वल हो गए, बरोबर। अब ये दोनों किसके इक्वल हो गए, तो बड़ा सिंपल सा लॉजिक है भाई, ये दोनों किसके इक्वल हो गए, ये जो हमारा पूरा क्यूआर है ना इसके हाफ के इक्वल हो गए, तो हमने लिख दिया हाफ इंटू क्यूआर, ठीक है। जैसे कि मान लो कि क्यूआर पूरा 10 है, अगर क्यूआर पूरा 10 है तो इसका मतलब क्यूएस कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा, और एसआर भी कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा, ऐसा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे कुछ वैल्यू वगैरह नहीं है, वो मैंने सिर्फ एक एग्जाम्पल से आपको समझाने की कोशिश की है। तो ये क्लियर हो गया। तो मीडियन का सिर्फ इतना ही काम था ताकि हमको ये मिल जाए, तो ये बड़ा काम का है और इसको इक्वेशन नंबर 1 दे दिया, ठीक है। अब आ जाते हैं जो हमको प्रूव करना है, that is जो पहला पड़ाव आ गया है हमको ये इक्वेशन प्रूव करना है। तो यहाँ पे देखो इस इक्वेशन में आपको एक ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल नजर आ रहा होगा और उस ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल में हम लोग क्या करेंगे, application of Pythagoras theorem apply करेंगे। अब आप बोलो कौन सा ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल नजर आ रहा है, देखो बड़ा सिंपल है ये वाला, हाँ वेरी गुड, जिसने फटाक से पहचान लिया ना, वेरी गुड बच्चा पार्टी, अच्छी बात है। और जिसने नहीं पहचाना, थोड़ा सा देरी से पहचाना, कोई बात नहीं, आदत हो जाएगी, कुछ नहीं। ये देखो ये ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल है, राइट, ओके। तो ये ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल है। तो अभी हम क्या करेंगे, ये जो एंगल एस है ना, इसके लिए हम क्या करेंगे, application of Pythagoras theorem apply करेंगे। और यहाँ पे देखो याद करो APPLICATION OF PYTHAGORAS THEOREM क्या बोलता है, सबसे पहला पॉइंट उसका याद करो कि ये जो एंगल एस है उसके अपोजिट में जो साइड है उसका जो स्क्वायर होगा, that is यहाँ पे क्या मिलेगा, सबसे स्टार्टिंग का याद करो, स्टार्टिंग लिख दो, स्टार्टिंग में क्या मिलेगा, P R square is equal to something मिलेगा। और देखो जो प्रूव that है वहां पे भी P R square is something है, है ना, P R square is equal to something. तो टेंशन मत लो, मिल जाएगा। बस आपको क्या करना है, अभी ये जो ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल है इसमें एप्लीकेशन अप्लाई करना है। तो कैसे अप्लाई करोगे, देखो यहाँ पे आपको सब कुछ पूरा लिखना पड़ेगा, ठीक है।
मैं क्या कर देती हूँ, इसको थोड़ा सा नीचे ले लेती हूँ, इसको हम लोग कॉपी करके पेस्ट कर देते हैं। तो पेस्ट कर देंगे तो थोड़ा सा यहाँ पे बाजू में आएगा ना, तो हमारे लिए थोड़ा सा अच्छा हो जाएगा। तो अभी देखो यहाँ पे आपको पूरा ऐसे लिखना पड़ेगा। क्या लिखना पड़ेगा इसका, देखो फर्स्ट वन का जो सोल्यूशन है वो क्या होगा, यहाँ पे हम लिखेंगे in triangle, in triangle what, P S R, क्योंकि हम लोग ट्राइंगल पी एस आर में APPLICATION अप्लाई करेंगे। तो पूरा डिस्क्रिप्शन लिखो कि इन ट्राइंगल पी एस आर, सबसे पहले हम लिखेंगे यहाँ पे कि जो एंगल पी एस आर है वो क्या है हमारा, ग्रेटर देन 90 डिग्री है। ग्रेटर देन 90 डिग्री मतलब ऑब्ट्यूज एंगल है, या आप ऐसे भी लिख सकते हो angle P R, P S R, angle P S R is, is obtuse angle, ठीक है, इज ऑब्ट्यूज एंगल, ये भी लिख सकते हो। और यहाँ पे देखो मैंने आपको एक बात बताई थी कि APPLICATION के टाइम पे परपेंडिकुलर सेगमेंट का होना बहुत जरूरी है, और यहाँ पे परपेंडिकुलर सेगमेंट है। यहाँ पे देखो ये वाली जो सेगमेंट है, ये जो पीटी है, ये बड़ा काम का है, ये जो सेगमेंट पीटी है that is perpendicular to what, that is perpendicular to S R लिख सकते हो आप, एस आर लिखो या पूरा आप क्यू आर भी लिख सकते हो, ओके चलेगा। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे ऐसे कि जो सेगमेंट पीटी है that is perpendicular to what, perpendicular to पूरा लिख दो क्यू आर, ठीक है। अगर परपेंडिकुलर नहीं होता ना तो हम APPLICATION अप्लाई भी नहीं कर पाते, ये परपेंडिकुलर के वजह से ही APPLICATION अप्लाई कर रहे हैं, याद रखना। तो अभी हम लिखेंगे therefore by APPLICATION of Pythagoras theorem. तो यहाँ पे देखो अभी हम क्या करेंगे, ये जो ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल है ना, इसमें APPLICATION of Pythagoras theorem apply करेंगे। तो याद करो APPLICATION of Pythagoras theorem क्या बोलता है। तो यहाँ पे देखो क्योंकि एंगल एस के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो एंगल एस के जो अपोजिट में जो साइड है उसका क्या करेंगे, स्क्वायर लेंगे। दैट इज हम क्या करेंगे, ये जो पी आर है उसका स्क्वायर लेंगे। तो यहाँ पे लिखते हैं P R square is equal to क्या होगा, is equal to sum of square of remaining two side. तो रिमेनिंग टू साइड कौन से है हमारे, ये वाले, दैट इज पी एस और एस आर। तो अभी हम क्या करेंगे, पी एस स्क्वायर लिखेंगे और नेक्स्ट क्या लिखेंगे हम लोग, एस आर स्क्वायर लिखेंगे, ठीक है, इतना क्लियर है। फिर आगे याद करो क्या होता है, ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल के केस में प्लस आता है, यहाँ पे प्लस टू इंटू क्या होगा, टू इंटू हम क्या करेंगे, ये जो एंगल एस है यानी कि ये जो पॉइंट एस है, यहाँ से हम क्या करेंगे, ये पूरा वाला जो साइड है वो लेंगे, that is S R, and into क्या होगा, ये जो पॉइंट है इसको हम कहाँ तक लेके जाएँगे, ये परपेंडिकुलर पॉइंट तक लेके जाएँगे और ये वाला साइड लेके, दैट इज एस टी, या हम टी एस भी बोल सकते हैं, ठीक है, एस टी लिख दो तो एस टी। तो ये है हमारा APPLICATION of Pythagoras theorem, clear हो गया, ओके। अब नेक्स्ट पड़ाव क्या है, क्योंकि यहाँ पे देखो जो हमको चाहिए, यहाँ पे याद रखना, ये फोकस में रखना, ये अपने आँखों के सामने रखना, ये हमको चाहिए। तो अभी तक हमको कुछ मिला नहीं है, सिर्फ ये जो हमारा लेफ्ट हैंड साइड है वो मिल गया है, that is P R square. P R square is equal to P S square. तो यहाँ पे देखो पी एस स्क्वायर भी आ गया है, ओके। अभी थोड़ा बहुत चेंजेस करना है आपको। देखो यहाँ पे क्या करना है, ये जो हमने इक्वेशन नंबर 1 में ये कलेक्ट करके रखा है ना, ये काम आएगा। यहाँ पे देखो ये जो एस आर है ना, एस आर को हम लोग रिप्लेस कर सकते हैं one upon two into Q R से रिप्लेस कर सकते हैं, राइट, क्योंकि एस आर जो है यहाँ पे ध्यान देना, एस आर जो है that is nothing but equal to Q R upon two, है ना। अभी बहुत बच्चे बोलेंगे अरे ये one upon two into Q R है, आपने क्यू आर अपॉन टू क्यों लिखा? अरे बच्चा पार्टी, यहाँ पे देखो वन इंटू क्यू आर करो क्या होगा, क्यू आर मिलेगा, और अपॉन में क्या है, अपॉन में है टू, तो अपॉन में टू लिखा। तो यहाँ पे इस इधर क्या करेंगे अभी हम, ये जो एस आर है ना उसको क्यू आर अपॉन टू से रिप्लेस कर देंगे, ठीक है। तो चलो रिप्लेस करते हैं फटाफट। तो ये लिख देंगे हम लोग P R square is equals to P S को तो हाथ भी नहीं लगाएंगे, और जहां पे भी आपको एस आर दिख रहा है एस आर के जगह पे लिख दो क्यू आर अपॉन टू, ठीक है, क्योंकि ये इक्वेशन नंबर वन से मिला है। तो यहाँ पे अभी हम लोग लिख देंगे क्यू आर अपॉन टू, और क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर है तो यहाँ पे भी स्क्वायर लगाना ही पड़ेगा ना, हाँ, प्लस यहाँ पे अगेन टू इंटू, यहाँ पे भी देखो एस आर दिख रहा है तो एस आर को रिप्लेस कर देंगे किससे, क्यू आर अपॉन टू से रिप्लेस कर देंगे। तो यहाँ पे आ जाएगा Q R upon two and फिर आगे क्या है इंटू एस टी। क्लियर है? अभी बस इसको आप सॉल्व कर लो तो बड़ा सिंपल है। यहाँ पे देखो ये हो जाएगा P R square is equal to यहाँ पे आ जाएगा पी एस स्क्वायर और प्लस इसको हाथ मत लगाओ, इसको ऐसे ही रहने दो क्योंकि देखो जो हमको शो that है उसमें ऐसा ही कुछ है, तो इसको हम हाथ नहीं लगाएंगे। क्यू आर अपॉन टू को ऐसे ही रहने देंगे, Q R upon two the whole square को ऐसे ही रहने देंगे। ये टू ये टू यहाँ से कट हो जाएगा और ये प्लस यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा Q R into S T. और देखो जो हमको चाहिए था वो मिल गया। अब आप बोलोगे कहाँ मिल गया, अरे कहाँ मिला है, अभी तक नहीं मिला है। अरे मैचिंग कर लो ना, थोड़ा सा अरेंज कर लो। देखो अरेंज कर देती हूँ, देखो ये पी आर स्क्वायर पहले लिखा, फिर नेक्स्ट क्या है हमारा पी एस स्क्वायर, तो ये पी एस स्क्वायर लिख दिया। उसके बाद देखो नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट में है Q R into S T, तो ये जो Q R into S T है इसको यहाँ पे किसका देते हैं, तो प्लस, ये देखो प्लस साइन है प्लस, और Q R into S T को हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे खिसका देते हैं, ओके। उसके बाद क्या है यहाँ पे नेक्स्ट है plus Q R upon two the whole square, तो ये जो plus Q R upon two the whole square है इसको बाजू में खिसका देते हैं, तो plus Q R upon two the whole square and hence ये हो गया प्रूव्ड। हो गया, क्या किया, कुछ नहीं, ज्यादा कुछ नहीं किया, बस इस ट्राइंगल, ये जो ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल है ना, इसमें हमने क्या किया, APPLICATION अप्लाई किया और थोड़ा सा बस चेंजेस किया और हमको मिल गया। बस यहाँ पे आपको इक्वेशन में लिखना है फ्रॉम इक्वेशन वन, क्योंकि जब हमने ये एस आर को इसमें बदला था वो किस लिए बदला था, इक्वेशन नंबर वन से बदला था। क्लियर हो गया, समझ में आ गया, वेरी इजी राइट। तो अभी हम करते हैं सेकेंड वन। सेकेंड वन में आपको मैंने बताया ना, सेकेंड वन में आप क्या करोगे, एक्यूट एंगल ट्राइंगल में क्या करोगे, आप APPLICATION अप्लाई करोगे और आपको ये मिल जाएगा। लेकिन बहुत बच्चे अभी ये सोच रहे हैं कि चलो ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल तो यहाँ पे एक ही था, तो हमको समझ में आ गया कि किसमें हमको अप्लाई करना था APPLICATION। लेकिन यहाँ पे बहुत टाइप के आपको एक्यूट एंगल ट्राइंगल दिखेंगे, तो आपको कौन से एक्यूट एंगल ट्राइंगल में अप्लाई करना है APPLICATION, तो देखो बताती हूँ आपको, है ना, ये, ये वाला एक्यूट एंगल रहना, और मैं इसका रीजन भी बताऊंगी कि मैंने ये वाला क्यों चूज किया, आपको धीरे धीरे समझेगा। देखो ये वाला ट्राइंगल लेके, ये यहाँ पे ट्राइंगल दिख रहा है राइट, मैं थोड़ा सा इसको क्या कर देती हूँ, आपको थोड़ा सा हाईलाइट करके दिखाती हूँ। हाँ ये देखो, ये वाला ट्राइंगल लोगे और इस ट्राइंगल में अगर आप देखोगे तो दो एक्यूट एंगल्स है, that is यहाँ पे है एंगल एस और एंगल क्यू, तो आप कौन से एंगल के लिए APPLICATION अप्लाई करोगे? तो देखो बहुत सिंपल सी बात है, मैं बोल रही हूँ कि एंगल एस के लिए अप्लाई करो। अब आप बोलोगे एंगल एस ही क्यों चूज किया? अरे दिमाग लगाओ, जो चाहिए, जो हमको प्रूव करना है वहां पे इसका पहला जो, पहला जो लिखा हुआ है ना उसको देखो क्या लिखा हुआ है, कौन सी साइड लिखी है, पी क्यू स्क्वायर लिखा हुआ है। और याद करो जब हम एंगल एस में APPLICATION अप्लाई करेंगे तो पहला रूल क्या है APPLICATION का, जब वो इक्वेशन लिखते हैं तो हम क्या लिखते हैं, हम क्या देखते हैं कि इस एंगल के अपोजिट में जो साइड है, कौन सी साइड है, पी क्यू, तो पी क्यू का स्क्वायर लिखेंगे, राइट। सबसे पहले आएगा P Q square is equal to जो भी आएगा समथिंग समथिंग वो लिखते रहेंगे। तो इसलिए हम एंगल एस के लिए क्या करेंगे, APPLICATION अप्लाई करेंगे, ठीक है। क्योंकि अगर आप एंगल क्यू के लिए, अभी आप ही दिमाग लगाओ कि एंगल क्यू के लिए अगर अप्लाई करोगे इस ट्राइंगल में, अगर एंगल क्यू के लिए अगर आप APPLICATION अप्लाई करोगे तो एंगल क्यू के अपोजिट में कौन सी साइड है, पी एस साइड है, तो P S square is equal to something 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 लिखेंगे। लेकिन यहाँ पे पी एस का आता पता ही नहीं है, पी एस का आता पता है लेकिन वो कहाँ पे है, राइट हैंड साइड में है, तो हमको तो लेफ्ट हैंड साइड में चाहिए, क्या चाहिए, पी क्यू स्क्वायर चाहिए, ठीक है। तो ये नहीं चलेगा, ये चलेगा। तो ऐसे आप लोग थोड़ा सा लॉजिकली सोच के आप अपना, अ, मतलब क्या करोगे, दिमाग लगाओगे, ठीक है। तो ये तो समझ में आ गया कि कौन से ट्रायंगल में अभी APPLICATION अप्लाई करना है। तो चलो नीचे आ जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने आधा ही अधूरा ही लिखा है, एक मिनट, आधा अधूरा क्यों लिखा है, एक minute, upon two the whole square. हाँ, तो ये हमको शो करना है, ये सेकेंड वन चल रहा है हमारा, ये सेकेंड वन शो है। तो चलो सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि हम इस ट्राइंगल के लिए, ठीक है, ये वाला ट्राइंगल मैं हाईलाइट कर लेती हूँ, ये जो ट्राइंगल है ना, इसके लिए अभी हम लोग क्या करेंगे, APPLICATION अप्लाई करेंगे। तो बाकी जो फिगर आपको दिख रहा है उसको अपने दिमाग से निकाल दो, ठीक है। तो ये ट्राइंगल है, इसमें APPLICATION अप्लाई करेंगे कौन से एंगल के लिए, एंगल एस के लिए। तो यहाँ पे पूरा डिस्क्रिप्शन लिखना पड़ेगा, तो चलो डिस्क्रिप्शन लिखते हैं। तो हम लिखेंगे in triangle P Q S, यहाँ पे लिखेंगे इन ट्राइंगल पी क्यू एस, जो एंगल पी एस क्यू है, एंगल पी एस क्यू मतलब एंगल एस की बात हो रही है, तो एंगल पी एस क्यू जो है that is an acute angle, right, that is an acute angle. तो that is an acute angle. And यहाँ पे परपेंडिकुलर सेगमेंट का होना जरूरी है। तो यहाँ पे बहुत अच्छी बात है कि यहाँ पे देखो ये जो सेगमेंट पीटी दिख रहा है आपको, ये जो सेगमेंट पीटी है that is perpendicular to what, that is perpendicular to QS. तो यहाँ पे लिख दिया क्यूएस, ओके। तो देयरफॉर अभी हम लोग लिखेंगे by application of Pythagoras theorem. ये सब आपको लिखना चाहिए क्योंकि इसके बहुत अच्छे, मतलब इससे ना इंप्रेशन अच्छा हो जाता है और टीचर को लगता है अरे बाबा मतलब क्या पेपर लिखा है यार, मजा आ गया देख के, ऐसा टीचर फील करेगी, ठीक है। तो बाय एप्लीकेशन ऑफ क्या हो जाएगा, by application of Pythagoras theorem, ठीक है। पूरा डिटेलिंग में लिखेंगे ना तो मजा ही अलग है, टीचर चेक करेगी ना तो इंप्रेस हो जाएगी यार आपसे, ठीक है। तो ये हो गया। तो अभी रुको, ये ट्राइंगल थोड़ा सा मिट गया, तो इस ट्राइंगल को हम थोड़ा सा एकदम डार्क कर देते हैं। हाँ, तो अभी ये बताओ कि आप क्या करने वाले हो, यानी कि हम मिलके क्या करेंगे, एंगल एस के लिए क्या करेंगे, APPLICATION अप्लाई करने वाले हैं। तो चलो बताओ APPLICATION क्या बोलता है, वो इक्वेशन लिखना आना चाहिए, नहीं आएगा तो, तो क्या, तो कुछ नहीं है, सम नहीं आएगा, बाकी तो कुछ नहीं। तो यहाँ पे एंगल एस के अपोजिट में कौन सी साइड है, पी क्यू है ना। तो हम क्या करेंगे, सबसे लिखेंगे, सबसे पहले लिखेंगे P Q square and that is equal to what, that is equal to sum of square of remaining two side. तो रिमेनिंग टू साइड कौन सी है ट्राइंगल की, एक ये वाली और एक ये वाली। तो हो गया P S square plus Q S square. तो यहाँ पे आ जाएगा P S square plus Q S square. और याद करना एक्यूट एंगल ट्राइंगल है तो minus, very good, minus two into क्या हो जाएगा, टू इंटू हम क्या करेंगे, ये जो हमारा ये, ये जो एक्यूट एंगल है, यानी कि ये जो पॉइंट एस है, एस से एस वाली जो ये नीचे वाली पूरी साइड है वो लोगे, दैट इज एस क्यू। तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा एस क्यू और इंटू क्या आ जाएगा, इंटू आ जाएगा हमारा क्या, इंटू हमारा हो जाएगा एस से ये परपेंडिकुलर तक पॉइंट जो साइड होगी वो, दैट इज ये वाली, दैट इज हम लेंगे यहाँ पे एस टी, एस टी वाली साइड। तो ये है हमारा APPLICATION. ओके, क्लियर है। लेकिन यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी कुछ क्यू आर अपॉन टू है, है ना। हाँ, तो आपको फिर से वो इक्वेशन नंबर वन में जाना है और इक्वेशन नंबर वन में अभी हम क्या करेंगे, ये वाला देखो यहाँ पे जो क्यू एस है, क्यू एस अभी इसका यूज करेंगे। जो क्यू एस है that is equal to what, Q R upon two है ना। यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो फर्स्ट वन है ना, फर्स्ट वन में हमने ये यूज किया, क्या, एस आर वाला यूज किया कि एस आर जो है that is equal to Q R upon two वाला यूज किया, ठीक है। अभी जो सेकेंड वाला पड़ाव है ना, इसमें हम लोग क्यू एस के लिए यूज करेंगे। जो क्यू एस है that is also equal to what, Q R upon two, Q R का आधा है ना, ये कहाँ से मिला था, मिड पॉइंट से मिला था। तो अभी हम सेकेंड वन में ये यूज करेंगे। तो इसको मैं नीचे शिफ्ट कर देती हूँ कि ये जो क्यू एस है that is equal to what, Q R upon two, ताकि आपको अच्छे से समझे। तो ये देखो ये वाला यूज करेंगे, ठीक है। तो जहां पे भी आपको क्यू एस नजर आ रहा है वहां पे चेंज कर दो। तो ये हो गया P Q square is equal to यहाँ पे पी एस स्क्वायर और प्लस यहाँ पे देखो क्यू एस के जगह पे हम क्या लिखेंगे, लिखेंगे Q R upon two the whole square. Clear हो गया। और माइनस टू इंटू यहाँ पे भी देखो क्यू एस है, एस क्यू या क्यू एस एक ही बात है, तो यहाँ पे इसके जगह पे हम लिखेंगे Q R upon two and into यहाँ पे क्या है, एस टी है। अब बस आपको क्या करना है, ये टू ये टू हो जाएगा कट और बस इसको अरेंज करो और आपको ये मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम लिखेंगे P Q square is equal to यहाँ पे नेक्स्ट है पी एस स्क्वायर और यहाँ पे देखो उसके बाद हम क्या लिखेंगे, ये लिखेंगे minus Q R into S two, Q R into S T. तो यहाँ पे देखो यहाँ पे है माइनस, तो माइनस ये Q R into S, S T जो है वो थोड़ा सा यहाँ पे किसका लेंगे, Q R into S T और फिर आ जाएगा plus Q R upon two the whole square. तो ये है हमारा प्लस, थोड़ा सा बाजू में किसका देंगे, plus Q R upon two the whole square and hence ये प्रूव हो गया। क्लियर हो गया। बड़ा सिंपल क्वेश्चन था, प्लीज इसको खुद से कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लिकेट मत करो क्योंकि बच्चे घबरा जाते हैं, लेकिन बड़ा इजी था। इसमें हमने APPLICATION यूज किया, ठीक है। कौन से दो ट्रायंगल के लिए यूज किया, बस इसको याद करना। सबसे पहले हमने ये वाला, ये वाला जो ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल था इसमें हमने एंगल एस के लिए क्या किया, एप्लीकेशन यूज किया। उसके बाद नेक्स्ट हमने क्या किया, ये वाला जो ट्रायंगल है इसमें भी हमने ये जो यहाँ पे एस था, यहाँ पे ये जो एक्यूट एंगल एस था, इसके लिए एप्लीकेशन यूज किया। तो we are done with question number 3। अब आते हैं धमाकेदार question, that is question number 5 करेंगे। तो चलो अभी हम लोग करते हैं फिफ्थ वन। तो यहाँ पे देखो, जैसे कि आप देख सकते हो फिफ्थ वन जो है वो है स्टार मार्किंग, और ये स्टार मार्किंग होने के वजह से बहुत बच्चे घबरा जाते हैं, लेकिन आपको घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। ये क्वेश्चन को हम थोड़ा सा आराम से करेंगे, लेकिन बहुत अच्छे से समझेंगे। और आप भी क्या करना, जैसे ही हमारा ये क्वेश्चन हो जाएगा अच्छे से करके, तो आप भी प्लीज इसको 1 टाइम या 2 टाइम खुद से लिखने को ट्राई करना, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। क्या दिया है इन फिगर, यहाँ पे क्या दिया है, point T is in the interior of rectangle P Q R S. यानी कि यहाँ पे क्या बोला है कि यहाँ पे देखो ये पॉइंट टी है और ये पॉइंट टी कहाँ पे है, ये जो रेक्टेंगल है ना उसके अंदर है। यानी कि यहाँ पे एक और एक चीज मिल गई है क्या, कि यहाँ पे ये जो क्वाड्रिलेटरल आप देख रहे हो, ये जो क्वाड्रिलेटरल है वो रेक्टेंगल है, that is quadrilateral P Q R S. ये जो क्वाड्रिलेटरल है वो क्या है, हमारा रेक्टेंगल है। ये क्लियर हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बोला है कि हमको ये प्रूव करना है। क्या प्रूव करना है कि T S square plus T Q square is equal to T P square plus T R square. Okay, अभी ये प्रूव जो करना है वो थोड़ा अजीब है, मतलब कैसे प्रूव करेंगे, दिमाग चल रहा नहीं है, बट टेंशन मतलब बहुत ईजी होगा। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमको कुछ कंस्ट्रक्शन करना है और ये कंस्ट्रक्शन जो है वो ऑलरेडी यहाँ पे किया हुआ है। ये जो डॉटेड लाइन से आप जैसे देख रहे हो ना, ये डॉटेड लाइन, ये कंस्ट्रक्शन है। तो यहाँ पे क्या बोला है, as shown in the figure, draw segment AB that is parallel to side SR and A dash T dash B। यानी कि यहाँ पे देखो क्या बोला है कि हमको क्या करना है, एक सेगमेंट AB ड्रॉ करना है। तो यहाँ पे देखो ये है हमारा सेगमेंट AB जो T से क्या हो रहा है, पास हो रहा है। तो यहाँ पे ये जो सेगमेंट AB है और यहाँ पे देखो ये जो सेगमेंट SR है, ये दोनों सेगमेंट्स जो है वो एक दूसरे को पैरेलल है। तो ये याद रखना कि यहाँ पे AB जो है that is parallel to SR, ठीक है। और यहाँ पे क्या बोला है कि ये जो पॉइंट ए और ये जो पॉइंट टी और ये जो पॉइंट बी है वो कोलिनियर पॉइंट है, यानी कि point A, point T, point B ये कोलिनियर पॉइंट है और टी जो है वो क्या है, ए और बी के बीच में है, ठीक है। ये क्लियर हो गया इतना, ठीक है। अभी हमको देखो यहाँ पे ये जो प्रूव करना है, ये यहाँ पे देखो ये जो हमको प्रूव करना है ये हमको कैसे मिलेगा। तो यहाँ पे देखो बड़ा सिंपल है, यहाँ पे बड़ा सिंपल है, ये मैं आपको समझाती हूँ, लेकिन मैं जब आपको अभी जो समझाने वाली हूँ या जो मैं अभी करने वाली हूँ ना, ये हमको बाद में करना है, ये हमको बाद में करना है। इसके पहले भी हमको कुछ करना है, लेकिन जो पहले करना है ना वो मैं बाद में करूंगी और जो बाद में करना है ना वो पहले करूंगी। अब आप बोलोगे क्या बोल रहे हो दीदी, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे देखो मैं बात बताती हूँ आपको, एक बात बताती हूँ, ध्यान से सुनना, आराम से सुनना यार, चिल मारो, सुनो अच्छे से, मैं अच्छे से बताती हूँ। देखो टेंशन मत लो। मैं यहाँ पे क्या बोल रही हूँ कि जो मुझे पहले करना है ना, इस सोल्यूशन का जो पहला पार्ट है ना वो मैं बाद में करूंगी, और जो बाद वाला पार्ट है, जो लास्ट वाला पार्ट है, वो मैं पहले करूंगी। अब आप बोलोगे कि ऐसा क्यों कर रहे हो, क्योंकि आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो देखो जो हमारा पहला वाला पार्ट है, यानी कि जो फर्स्ट पार्ट है जो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी लिख के रखा है, ये देख सकते हो, ये हमारा पूरा पहला पार्ट है। अरे घबराओ मत, इतना हार्ड नहीं है, इजी है, टेंशन मत लो। तो ये मैं बाद में करूंगी, लेकिन ये जो पहला जो हमारा यहाँ पे ये जो पार्ट है ना, इससे हमको दो तीन चीजें मिलेगी जो हमारे लिए काम की है। तो यहां से हमको क्या मिलता है, नंबर वन, नंबर वन ध्यान से सुनना, नंबर वन ये जो पीएस है that is equal to Q R, right. ये तो आपको पता भी चल गया होगा कि ये दोनों कॉन्ग्रेंट क्यों है, क्योंकि देखो ये जो क्वाड्रिलेटरल है वो रेक्टेंगल है, राइट। तो उसके अपोजिट साइड्स क्या होते हैं, कॉन्ग्रेंट होते हैं। तो पीएस और क्यू आर, ये जो पीएस है that is equal to Q R, ये तो सबको क्लियर है ना, ये तो बच्चों बच्चों भी बोलेंगे हाँ ये तो ठीक है चलेगा, ये आपने जो लिखा हम इसमें आपका पूरा सपोर्ट करते हैं, हम इसको एक्सेप्ट करते हैं। ओके, अब दूसरी चीज बताती हूँ। दूसरी चीज मैं लिखने वाली हूँ कि ये जो ए एस है ना, that is also equal to what, B R. अभी मैं यहाँ पे लिखने वाली हूँ A S is equal to B R. तो अभी बहुत बच्चे ऑब्जेक्शन उठाएंगे, बहुत बच्चे बोलेंगे नहीं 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 ये एस, ए एस और बी आर क्यों इक्वल लिखा आपने, ऐसा कहाँ पे दिया है। तो रुको ना, ये ऐसा मानो कि ये मिल गया है, ये मिलने वाला है, टेंशन मत लो। ये जब हम पहला पार्ट करेंगे ना, तो यहाँ पे देखो मैंने यहाँ पे बताया A S is equal to B R मिलेगा, तुम्ही कशाला टेंशन घेतात, ते नंतर दाखवेल। मैंने बोला ना जो पहला पार्ट है वो बाद में बताऊंगी। तो ये मान लो अभी दिमाग में फिट कर लो ना कि ये जो ए एस है और ये जो बी आर है वो मिल चुका है, that is equal, ठीक है, ओके। और एक, और एक चीज हमको चाहिए, और हमको यहाँ पे क्या चाहिए कि यहाँ पे ये जो, ये जो एंगल है that is 90 degree का एंगल, और ये जो एंगल है वो भी 90 डिग्री का एंगल है। मतलब यहाँ पे एक और एक चीज क्या मिली है कि ये जो टी ए सेगमेंट देख रहे हो, ये जो टी ए है that is perpendicular to what, that is perpendicular to P S. और यहाँ पे ये जो टी बी है, यहाँ पे देख रहे हो ये सेगमेंट टी बी, टी बी जो है वो किसको परपेंडिकुलर है, क्यू आर को परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख दिया T B is perpendicular to Q R. अब बहुत बच्चे बोलेंगे ऐसा कैसा आपने 90 डिग्री एंगल लगा दिया, ऐसा कैसा परपेंडिकुलर बोल दिया। तो मैं बोल रही हूँ ना, टेंशन मत लो, वो सब मिलेगा, वो सब हम ढूंढेंगे, ये सब हम क्या करेंगे, ये सब हम लोग प्रूव करेंगे। ये सबसे पहला पार्ट है हमारा, ये दो तीन चीजें को दिखाना जो मैं आपको बाद में बताऊंगी, ठीक है। आप टेंशन मत लो, एक बार जब पूरा हो जाएगा ना फिर से मैं आपको एक बार फिर से बताऊंगी, लेकिन अभी सुनो, ये सिर्फ सुनो और अच्छे से दिमाग में डालो। तो दो तीन चीजें चाहिए थी, मैंने बोला था दो तीन चीजें नहीं, तीन चीजें चाहिए थी। नंबर वन, हमने क्या दिखाया सबसे पहले कि ये पीएस और ये क्यू आर क्या है, कॉन्ग्रेंट है। ये कॉन्ग्रेंट क्यों है वो तो आपको पता भी चल गया होगा, क्योंकि opposite sides of rectangles are congruent, ठीक है। नेक्स्ट हमने बोला कि ये जो ए एस है और ये जो बी आर है वो भी क्या है, इक्वल है। अब ये कैसे इक्वल है वो मैं बाद में आपको बता दूंगी, ठीक है। एंड नंबर थ्री जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो क्या है कि ये जो एंगल ए है और यहाँ पे ये जो एंगल बी है this is perpendicular. इसका मतलब क्या कि ये जो टी ए है वो परपेंडिकुलर है किसको, पी एस को, और यहाँ पे ये जो टी बी है वो परपेंडिकुलर है किसको, क्यू आर को, ठीक है। ये परपेंडिकुलर कैसे आया वो भी मैं आपको बाद में बताऊंगी। तो ये तीन चीजें हमने यहाँ पे सपोज करो कि प्रूव कर ली है, कर ली है ऐसा मान लो, ठीक है।
ओके, तो अब आप बोलोगे कि अभी क्या करना है, तो अभी देखो बहुत सिंपल है, ये जो प्रूव करना है ना वो मिल जाएगा। तो मैं इसका प्रूफ यहाँ पे स्टार्ट करती हूँ। वैसे तो ये हमारा स्टार्टिंग पार्ट नहीं है, स्टार्टिंग पार्ट कुछ और है, ये हमारा थोड़ा बाद में आएगा, तो लेकिन मैं बता ही देती हूँ। तो अभी आपको क्या करना है, ये वाला ट्राइंगल लेना है, ठीक है। यहाँ पे देखना ये ट्राइंगल लेंगे हम, और अब इस ट्राइंगल में हम क्या करेंगे, application of Pythagoras theorem apply करेंगे, राइट, सही सुना आपने। तो अभी हम ये ट्राइंगल लेंगे और इस ट्राइंगल में कौन से एंगल के लिए एप्लीकेशन अप्लाई करेंगे, एंगल एस के लिए अप्लाई करेंगे। और यहाँ पे देखो मैंने आपको एक बात बताई थी कि जब भी हम एप्लीकेशन अप्लाई कर रहे हैं अगर ट्राइंगल में, तो वहां पे परपेंडिकुलर सेगमेंट का होना बहुत जरूरी है। अगर परपेंडिकुलर सेगमेंट नहीं है तो हम एप्लीकेशन अप्लाई नहीं कर सकते। इसलिए, इसलिए मैं बोल रही हूँ कि यहाँ पे हमने ये ऑलरेडी मान लो कि ये जो टी ए है that is perpendicular to P S, ये हमने ऑलरेडी प्रूव किया हुआ है। अगर ये परपेंडिकुलर नहीं होता तो हम एप्लीकेशन भी अप्लाई नहीं करते, ठीक है। तो ये हम ऑलरेडी प्रूव करेंगे, आप टेंशन मत लो, करने वाले हैं हम। लेकिन वो मैंने बोला ना जो बाद वाला पार्ट है वो मैं पहले कर रही हूँ क्योंकि वो ज्यादा अच्छे से आपको बैठेगा दिमाग में। तो अभी हम मतलब कि स्टार्ट करती हूँ मैं। तो इन ट्राइंगल पीटीएस, तो यहाँ पे लिखेंगे इन ट्राइंगल पीटीएस, तो यहाँ पे ये जो एंगल एस है, यहाँ पे लिखेंगे कि एंगल एस जो है that is an acute angle, right. तो that is an acute angle, ये एक्यूट एंगल है। और हम दूसरी चीज क्या बोलेंगे कि ये जो टी ए है, यानी कि ये जो सेगमेंट टी ए है that is perpendicular to what, perpendicular to segment P S, that is perpendicular to segment P S. तो देयरफॉर अभी हम लिखेंगे therefore by application of Pythagoras theorem. तो अभी एप्लीकेशन ऑफ Pythagoras theorem को अच्छे से याद करना चालू करो और वो इक्वेशन को अभी के अभी सब लोग क्या करेंगे, लिखेंगे। वो इक्वेशन को लिखने को अभी के अभी ट्राई करो। तो एप्लीकेशन क्या बोलता है कि ये जो हमारा एंगल एस है, इसके अपोजिट में जो साइड है, इसके अपोजिट में कौन सी साइड है, पीटी। तो अभी हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, पीटी का जो स्क्वायर होगा that is equal to what, that is equal to sum of square of remaining two side. तो रिमेनिंग टू साइड कौन सी है हमारी, पीएस और एस टी। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे पीएस स्क्वायर लिखेंगे और प्लस हम क्या करेंगे, यहाँ पे एस टी स्क्वायर लिखेंगे, ठीक है। एस टी भी लिख सकते हैं या टी एस भी लिख सकते हैं, क्योंकि प्रूव दैट में टी एस दिया है तो मैं टी एस लिख देती हूँ। तो यहाँ पे आ जाएगा टी एस स्क्वायर। और याद करो एक्यूट एंगल ट्राइंगल में क्या होता है, माइनस होता है, बरोबर। तो अभी लिखेंगे माइनस माइनस टू इंटू क्या होगा, टू इंटू हम क्या करेंगे, ये जो हमारा वर्टेक्स एस है यहाँ से हम ये पूरी साइड लेंगे। तो ये पूरी साइड हमारी कौन सी है, एस पी। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे एस पी और इनटू हम क्या करेंगे, ये जो हमारा पॉइंट है एस पॉइंट है, ये हम का क्या करेंगे, परपेंडिकुलर तक जो पॉइंट है वो वाली साइड लेंगे, दैट इज एस ए। तो यहाँ पे आ जाएगा एस ए। क्लियर हो गया इतना।
हमने क्या किया, APPLICATION अप्लाई किया, कहाँ पे अप्लाई किया, ये वाले ट्रायंगल में अप्लाई किया। अब देखो अगर आपको APPLICATION ही लिखना नहीं आता है तो अभी ये मेरी गलती नहीं है, ये आपको करना ही पड़ेगा। क्या बोला, क्या होता है देखो APPLICATION, ये एंगल एस है, एंगल एस के अपोजिट में कौन सी साइड है, पीटी, तो हम लिखेंगे PT square that is equal to ये वाली साइड का स्क्वायर और ये वाली साइड का स्क्वायर, दैट इज नेक्स्ट हो जाएगा हमारा पी एस स्क्वायर, तो ये हो जाएगा पी एस स्क्वायर प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा टी एस स्क्वायर, तो ये हो जाएगा टी एस स्क्वायर। क्योंकि ये एक्यूट एंगल ट्रायंगल है तो याद है आपको माइनस आता है, माइनस टू इंटू क्या होता है, two into S P into S A होगा, तो ये हो जाएगा S P into S A. Clear हो गया ये, ठीक है। तो ये हमने लिख दिया और इसको भी हम क्या करेंगे, इसको हम लोग कोई इक्वेशन नंबर दे देंगे, लेकिन इसको इक्वेशन नंबर वन नहीं दे सकते क्योंकि ऑलरेडी ये देखो ये स्टार्टिंग पार्ट है हमारा, इसमें वन टू थ्री तीन इक्वेशंस ऑलरेडी हो चुके हैं, हम इसको इक्वेशन नंबर फोर दे देंगे, ठीक है। यहाँ पे हम लिख देंगे इक्वेशन नंबर फोर। ओके, अब आप बोल रहे हो कि आप दीदी पहला स्टार्टिंग वाला क्यों नहीं बता रहे हो, क्योंकि अगर मैं स्टार्टिंग वाला बताने लग जाऊँ ना तो आप बोर हो जाओगे, इससे अच्छा मैं पहले ही एंडिंग वाला बता रही हूँ आपको। अभी हम क्या करेंगे, अभी आपको क्या करना है, अभी दूसरा ट्रायंगल होगा, उधर हम लोग को APPLICATION अप्लाई करना है, ठीक है। अभी कौन से ट्रायंगल में APPLICATION अप्लाई करना है, तो ये वाला ट्रायंगल देखो, ये वाला ट्रायंगल दिख रहा है टी आर क्यू, हाँ। तो अभी इस ट्रायंगल में हम क्या करेंगे, APPLICATION अप्लाई करेंगे, और कौन से एंगल के लिए अप्लाई करेंगे, तो ये जो एंगल आर है उसके लिए अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो अभी नेक्स्ट पड़ाव हमारा चालू हो जाएगा, चालू हो चुका है, तो मैं इसके बाजू में ही लिखती हूँ, बाजू में नहीं नीचे लिख देती हूँ। इसको एक काम करते हैं, इसको हम थोड़ा सा नीचे भी शिफ्ट कर देते हैं। तो ये हमने कॉपी किया और अब इसको नीचे पेस्ट करेंगे, क्योंकि फिगर बाजू में होता है ना तो मतलब अच्छा लगता है, बरोबर है ना। हाँ, तो अभी नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट अभी नाउ, अभी नाउ हम लेंगे नाउ इन विच ट्राइंगल, तो अभी हम लिखेंगे in triangle, in triangle T R Q, बरोबर, in triangle T R Q. तो यहाँ पे जो एंगल आर है, ये देखो, ये एंगल आर के लिए हम लोग APPLICATION यूज कर रहे हैं, तो एंगल आर के लिए हम बोलेंगे that is angle R is an acute angle. तो एंगल आर क्या है हमारा, एक्यूट एंगल है, ठीक है। तो देयरफॉर अभी हम क्या बोलेंगे, देयरफॉर, अ, नहीं, और फिर परपेंडिकुलर वाला भी दिखाना पड़ेगा कि यहाँ पे ये जो टी बी है, टी बी जो है वो क्या है, परपेंडिकुलर है किसको, क्यू आर को, क्यू आर को परपेंडिकुलर है। ये परपेंडिकुलर कहाँ से आया, मैंने बोला ना वो मैं बाद में बताऊँगी। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे T B is perpendicular to Q R, क्योंकि अगर ये परपेंडिकुलर नहीं होता ना तो हम APPLICATION नहीं यूज कर पाते, ठीक है। तो ये हम दिखाने वाले हैं, आप टेंशन मत लो। तो अभी हम बोलेंगे by application of Pythagoras theorem, ठीक है, पीटी मींस Pythagoras theorem, आप फुल फॉर्म में लिख देना। तो अभी याद करो कि APPLICATION क्या होता है, तो ये एंगल आर है, इसके अपोजिट में कौन सी साइड है, ये वाली, that is T Q square. तो यहाँ पे लिखेंगे T Q square that is equal to, that is equal to ये वाली जो साइड है उसका स्क्वायर और ये वाली जो साइड है उसका square, that is Q R square plus T R square. तो यहाँ पे आ जाएगा Q R square plus T R square. उसके बाद आपको पता होगा एक्यूट एंगल ट्रायंगल मतलब लेस देन 90 डिग्री, लेस देन 90 डिग्री मतलब minus, okay, less means minus, और फिर माइनस टू इंटू क्या हो जाएगा, टू इंटू आर से पूरा क्यू तक लेंगे साइड और आर से फिर बी तक लेंगे, तो यानी कि ये हो जाएगा R Q into R Q into R B.
ठीक है, क्या किया, R Q into R B किया। ये तो एप्लीकेशन पता ही होगा कि लिखना आना चाहिए, ठीक है। और अब हम क्या करेंगे, ये जो इक्वेशन नंबर 4 है इसको इक्वेशन नंबर 5 नहीं देंगे। क्यों नहीं देंगे? क्योंकि याद करो कि मैंने ऊपर भी आपको कुछ बताया था। हाँ, अब इन दोनों को यूज करने की बारी आ गई है, इन दोनों को यूज करने की बारी अभी नीचे आ गई है। क्या यूज करेंगे, याद करो मैंने आपको क्या बोला था कि ये वाली जो साइड है और ये वाली जो साइड है वो इक्वल है, ठीक है, ये हमारा पहला इक्वेशन है। और ये वाली जो साइड है that is A S, A S जो है that is equal to B R, तो A S is equal to B R. तो ये दोनों को अभी यूज करने का मौका आ गया है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं, फिर से मैं बता देती हूँ कि क्या है हमारे पास, कि ये जो पी एस है, मैं इधर भी लिख रही हूँ, पी एस जो है that is equal to Q R, Q R, and यहाँ पे ये जो ए एस है, ये जो ए एस है that is equal to what, B R, B R. तो अब इन दोनों को यूज करने का मौका इधर आ चुका है, तो चलो यूज करते हैं। तो यहाँ पे ये टी क्यू स्क्वायर तो ऐसे ही रहेगा, इज इक्वल्स टू, यहाँ पे देखो ये जो क्यू आर है, क्यू आर को चेंज करके हम लोग क्या कर देंगे, पी एस लिख देंगे। तो ये क्यू आर की जगह पे हम लोग लिख देंगे पी एस स्क्वायर, ठीक है, प्लस टी आर स्क्वायर ऐसे ही रहने दो, टी आर स्क्वायर तो बदली नहीं होगा, यहाँ पे कोई टी आर दिख रहा ही नहीं है। माइनस टू इंटू, यहाँ पे भी देखो अगेन क्यू आर है, क्यू आर को किस में बदलना है, पी एस में बदलना है, तो ये पी एस आ जाएगा, ठीक है। क्यू आर बोलो या आर क्यू बोलो एक ही बात है। इंटू बी आर जो है, ये देखो ये बी आर को हम किस में बदलेंगे, बी आर को हम लोग ए एस में बदल देंगे, तो ये हो जाएगा ए एस, या आप ऐसे भी लिख सकते हो, यहाँ पे एस ए है, ठीक है, कोई बात नहीं, ए एस रहने दो, चलो ऐसे कर लेते हैं, ऐसे कर देते हैं, तो एस ए, और ये आ गया हमारा इक्वेशन नंबर 5, ठीक है। या तो आप इक्वेशन नंबर 4 में चेंजेस करो या इक्वेशन यहाँ पे जो इक्वेशन मिला था उसमें चेंजेस करो। तो हमने इस इक्वेशन में चेंजेस करके हमको ये इक्वेशन मिला, इसको 5 दे दिया। क्लियर हो गया। अब कुछ नहीं करना है, अब एक लास्ट पड़ाव है, और वो लास्ट पड़ाव क्या है कि हम क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर 4 और इक्वेशन नंबर 5 को सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पे लिखेंगे subtracting equation number 4 and 5। तो यहाँ पे लिखते हैं subtracting equation number 4 and 5। तो चलो इक्वेशन नंबर 4 एंड 5 को सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो याद रखना कि जो राइट हैंड साइड है, सॉरी जो लेफ्ट हैंड साइड है वो लेफ्ट हैंड साइड से सब्ट्रैक्ट होगा। मतलब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है पी टी स्क्वायर और माइनस यहाँ पे क्या है टी क्यू स्क्वायर। तो हमने क्या किया, left hand side left hand side को सब्ट्रैक्ट किया। अब हम क्या करेंगे, ये जो राइट हैंड साइड है और यहाँ पे जो राइट हैंड साइड है उनको सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो ये हम पूरा यहाँ पे लिख देंगे। अगर आप चाहो तो मैं देखो इसको कॉपी पेस्ट करके आपको बताती हूँ कि कैसे लिखना चाहिए हमको। ये मैंने कॉपी किया और अब यहाँ पे हम पेस्ट करेंगे। पेस्ट करेंगे मतलब यहाँ पे देखो ये, ये यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड रखा, अब हम यहाँ पे बीच में लगा देंगे माइनस साइन। माइनस साइन में अभी हम क्या करेंगे, ये वाला लिखेंगे, ये पूरा आपको लिखना है, ठीक है, ये पूरा लिखना है। और याद रखना कि ब्रैकेट में लिखना, ब्रैकेट में क्यों लिखना है, क्योंकि माइनस साइन है ना, तो जब वो ब्रैकेट ओपन होगा ना तो याद रखना ये सब चीज, ठीक है, ब्रैकेट ओपन होगा। तो हमने क्या किया यहाँ पे देखो, हमने यहाँ पे क्या किया, left hand side left hand side को सब्ट्रैक्ट किया और ये राइट हैंड साइड और राइट हैंड साइड सब्ट्रैक्ट हो रहे हैं, मतलब किया नहीं है अभी करने ही वाले हैं।
तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे तो कुछ बदलाव नहीं होगा, ये तो ऐसे ही रहेगा, that is P T square minus T Q square, ये तो ऐसे ही रहेगा। लेकिन यहाँ पे क्या करेगा, अभी ब्रैकेट ओपन करेंगे। तो ब्रैकेट ओपन करते हैं तो ब्रैकेट, पहला ब्रैकेट तो, पहले ब्रैकेट में तो कुछ चेंजेस नहीं होगा, ये तो ऐसे ही रहने वाला है। ओके, नेक्स्ट ब्रैकेट के सारे साइन चेंज हो गए। तो पहला ये है माइनस पी एस स्क्वायर, अब ये देखो ये माइनस और ये प्लस साइन क्या हो जाएगा, माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, और ये टी आर स्क्वायर, और यहाँ पे ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस प्लस इंटू दिस पूरा, that is two into P S into S A. Clear है? ब्रैकेट ओपन किया। अभी आप क्या करोगे, जो भी कट रहा है फट रहा है उसको काटो। तो ये देखो ये plus P S square minus P S square हो गया कैंसिल। क्लियर है? अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये जो है और ये जो है ये दोनों एग्जैक्टली सेम है, लेकिन ये माइनस में है और ये प्लस में है, तो ऑब्वियसली ये दोनों भी कटेंगे, सबका कटेगा। तो यहाँ पे P into S P into S है, ठीक है, सॉरी P इंटू बोल रही हूँ, two into S P into S है। यहाँ पे भी देखो two into S P into S A है, बस ये प्लस में है और ये माइनस में है, तो ये भी कटेगा। तो बचा क्या, तो यहाँ पे देखो लेफ्ट हैंड साइड में तो बचा P T square minus T Q square, और राइट हैंड साइड में क्या बचा, राइट हैंड साइड में बचा टी एस स्क्वायर और यहाँ पे माइनस टी आर स्क्वायर बचा। हो गया, बस प्रूव हो गया। अब आप बोलोगे कहाँ हो गया प्रूव, तो देखो बताती हूँ, जो प्रूव करना है ना वो क्या है, ये है। तो यहाँ पे मैं जो प्रूव करना है ना उसको मैं थोड़ा सा स्क्रीनशॉट लेके नीचे आपको बताती हूँ, नीचे करके बताती हूँ। तो ये हमने स्क्रीनशॉट ले लिया है और मैं अभी इसको पेस्ट कर देती हूँ। तो ये प्रूव करना है। अब ये प्रूव करना है तो बड़ी बात थोड़ी ना है, थोड़ा सा इसको अरेंज कर दो, अरेंज कर दो मिल जाएगा। देखो सबसे पहले यहाँ पे क्या है, टी एस स्क्वायर, तो टी एस स्क्वायर को इधर ही रहने दो क्योंकि ये प्लस में है। अब आप बोलोगे यहाँ पे टी एस स्क्वायर तो इस तरफ है, मतलब लेफ्ट हैंड साइड में है, लेफ्ट हैंड साइड में करो ना इसको, लेफ्ट हैंड साइड में शिफ्ट करो, नहीं नहीं तो ये अगर इसको हमने यहाँ पे शिफ्ट किया तो ये नेगेटिव में हो जाएगा, तो नेगेटिव में नहीं चाहिए, तो इसको इधर ही रहने दो, ठीक है। अभी टी एस स्क्वायर के साथ में कौन है, टी क्यू स्क्वायर है, तो ये देखो ये minus T T Q square इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस टी क्यू स्क्वायर, ये क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट क्या है, टी पी स्क्वायर, तो यहाँ पे देखो ये पी टी स्क्वायर बोलो या टी पी स्क्वायर बोलो एक ही बात है, तो इसको हम लिख देते हैं टी पी स्क्वायर। और अभी नेक्स्ट क्या है, प्लस टी आर स्क्वायर है, तो ये देखो ये माइनस टी आर स्क्वायर जब इधर शिफ्ट हो जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस टी आर स्क्वायर, क्या हो जाएगा, plus T R square. And that is, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं। देखो अगर आप बोलो A is equals to B लिखो या B is equals to A लिखो, एक ही बात होती है ना, तो इधर भी हम ऐसा ही करेंगे, इसको इधर लिख देंगे, that is T S square plus T Q square is equals to ये हो जाएगा T P square plus T R square, and hence ये हो गया प्रूव्ड। क्लियर है? बहुत सिंपल था। अरे आप कॉम्प्लिकेट करोगे, आप बोलोगे नहीं दीदी ये तो बहुत हार्ड है, आप तो आपके लिए इजी है बट हमारे लिए तो बहुत हार्ड है। अरे कुछ हार्ड नहीं है, देखो बताती हूँ, बड़ा सिंपल था। देखो मैंने बोला ना जो बाद में करना है ना वो मैंने आपको पहले करके दिखा दिया है, तो आप बोलोगे जो पहले करना है वो कब बताओगे, बताती हूँ, लेकिन फिर से इसको देखो। यहाँ पे क्या करना है, नंबर वन हमने बोला कि ये जो पी एस है और ये जो क्यू आर है वो इक्वल है, ठीक है, P S is equal to Q R.
ठीक है, ये क्यों इक्वल है, बड़ी सिंपल सी बात है, this are the opposite sides of rectangle and opposite sides of rectangle congruent होते हैं, ठीक है। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट हमने बोला कि ये जो ए एस है, ये ए एस जो है और ये जो बी आर है वो इक्वल है, तो A S is equal to B R. तो अभी आप बोलोगे कि ये ए एस और बी आर इक्वल कैसे मिले, रुको बताऊँगी, वो बाद में बताऊँगी, रुको, बट ये, ये अपने दिमाग में रखना, ठीक है। नेक्स्ट मैंने बोला कि ये वाला एंगल है ना, ये एंगल ए ये 90 डिग्री का है और इधर जो एंगल बी है ना ये भी 90 डिग्री का है, मतलब कि ये जो टी ए है वो परपेंडिकुलर है किसको, पी एस को, और यहाँ पे ये जो टी बी है वो परपेंडिकुलर है किसको, क्यू आर को। तो ये भी आप दिमाग में रखना, ठीक है। ये तीन चीजें आपको अपने दिमाग में रख के क्या करना है, ये जो ट्रायंगल है इस ट्रायंगल में आपको application of Pythagoras theorem use करना है और इस ट्रायंगल में भी आपको क्या करना है, application of Pythagoras theorem use करना है। कौन से एंगल के लिए, एंगल एस के लिए यहाँ पे और यहाँ पे एंगल आर के लिए, ठीक है। तो जब एंगल एस के लिए हमने एप्लीकेशन यूज किया तो ये इक्वेशन नंबर 4 मिला। फिर हमने एंगल आर के लिए यहाँ पे एप्लीकेशन यूज किया तो हमको ये इक्वेशन मिला। लेकिन मैंने बोला ना इस इक्वेशन में आपको चेंजेस करना है, आपको क्या करना है, जहाँ पे भी आपको क्यू आर दिख रहा है वहाँ पे पी एस करो, बी आर को क्या करो, ए एस में चेंज करो, और फिर इसको हमने इक्वेशन नंबर 5 दिया। उसके बाद आपको ये इक्वेशन नंबर 4 और 5 को क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। सब्ट्रैक्ट करके ब्रैकेट को अच्छे से ओपन करना और थोड़ा सा एडजस्ट करना, मतलब यहाँ पे वहाँ पे शिफ्टिंग करना, और आपको जो प्रूव करना है वो मिल जाएगा। क्लियर हो गया, ठीक है। अब आप बोलोगे कि ये जो यहाँ पे आप बार-बार बोल रहे हो ये कैसे आया था, तो अब उसकी बारी है बताने की। तो चलो अभी हम एक्चुअल में फिफ्थ वन स्टार्ट करेंगे। तो आप बोलोगे यार अभी किया वो क्या था, अरे वो बाद वाला प्रोसेस था। तो थोड़ा समझो, गहराइयों को समझो, ये इतना इजी क्वेश्चन नहीं है, मैं खुद भी मानती हूँ। इसको आपको प्रैक्टिस करना है और मैं इसको इंपॉर्टेंट का दर्जा देने वाली हूँ, तो इसको निग्लेक्ट मत करना प्लीज। मैंने इंपॉर्टेंट बोला है, इससे ब-, मतलब इंपॉर्टेंट बोल दिया तो प्लीज करके रहना, ठीक है। तो देखो अब मैं फटाफट बता देती हूँ कि क्या होता है कि यहाँ पे देखो ये जो हमारा क्वाड्रिलेटरल है, this quadrilateral is what, rectangle. तो यहाँ पे सोल्यूशन स्टार्ट हो रहा है, ध्यान से सुनना। तो quadrilateral P Q R S is a rectangle. तो आपको पता होगा कि रेक्टेंगल एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल है जिसके सारे साइड्स क्या होते हैं, सॉरी सारे एंगल्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, और सारे एंगल्स क्या होते हैं, 90 डिग्री के होते हैं, ठीक है। तो ये सब मैंने लिख दिया है, आप इसको रीड करते रहना साथ साथ में। तो angle P plus sorry angle P is equals to angle Q plus, uh, plus Q बोल रही हूँ, angle P, angle Q, angle R, angle S सारे इक्वल हो गए and they will be 90 degree, ठीक है, ओके। एंड हमको ये भी पता है कि अपोजिट साइड्स जो होते हैं रेक्टेंगल के वो तो भाई इक्वल होते हैं, तो ये पी एस और क्यू आर क्या होगा, इक्वल होगा। और ये इक्वेशन नंबर 2, ये बड़ा काम का है। देखो जिधर मैं रेड कलर डाल रही हूँ ना, ये रेड कलर का अंडरलाइन करोगे ना, वो काम का है जो काम आया था पीछे, हाँ, तो ये भी आपको समझ में आ गया होगा। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट अभी देखो यहाँ पे, यहाँ पे आपको, नेक्स्ट मैंने क्या लिखा है कि आपको देखो पता होगा कि जो रेक्टेंगल होता है ना उसके अपोजिट साइड्स पैरेलल भी होते हैं। तो यहाँ पे देखो ये वाली जो साइड है और ये वाली जो साइड है वो पैरेलल होगी because opposite sides of rectangle are parallel. तो अभी आप बताओ कि अगर ये पूरी साइड पैरेलल है तो हम ये भी तो बोल सकते हैं ना कि इसका जो ये टुकड़ा होगा और इस साइड का ये जो टुकड़ा होगा वो भी तो पैरेलल होगा। तो बेसिकली मेरे को क्या दिखाना है कि यहाँ पे ये जो क्वाड्रिलेटरल है ना उसको हम क्या दिखाएंगे, इसको हम क्या दिखाने वाले हैं, सबसे पहले तो पैरेललोग्राम दिखाएंगे। इसको सबसे पहले हम लोग पैरेललोग्राम दिखाएंगे, उसके बाद इसको हम लोग क्या दिखाएंगे, रेक्टेंगल दिखाएंगे। ठीक है, पहले पैरेललोग्राम दिखाया जाता है उसके बाद रेक्टेंगल दिखाया जाता है। तो बेसिकली यहाँ पे जो ये मैंने पिंक कलर में जो यहाँ पे देखो डेकोरेशन किया है, इस क्वाड्रिलेटरल को पैरेललोग्राम दिखाना है। अगर इस क्वाड्रिलेटरल को पैरेललोग्राम दिखाना है तो हमको बताना पड़ेगा कि इसके अपोजिट साइड्स जो है वो पैरेलल है। तो उसमें से एक पेयर ऑफ अपोजिट साइड्स तो पैरेलल मिल गया। कैसे? क्योंकि देखो ध्यान से सुनो, टेंशन मत लो, ज्यादा हार्ड नहीं है। मैंने तो पहले ये बोला, मतलब हमने ये बोला कि पीएस और क्यू आर ये दोनों पैरेलल है बिकॉज अपोजिट साइड्स, यहाँ पे देखो लिखा है P S is parallel to Q R because opposite sides of rectangles are also parallel. अगर ये पूरा ही पैरेलल है तो इसका ये छोटा सा टुकड़ा दैट इज ए एस और इसका ये छोटा सा टुकड़ा दैट इज बी आर, तो दैट इज इसका मतलब ए एस और बी आर भी पैरेलल होगा। ओके, तो मतलब हमको मिल गया, क्या मिल गया कि ये ए एस और बी आर पैरेलल है। अब नेक्स्ट देखो, याद करो हमने कंस्ट्रक्शन किया है, ये जो कंस्ट्रक्शन है उसमें ये आया था कि ये जो ए बी है और ये जो एस आर है वो क्या है, पैरेलल है। देखो यहाँ पे भी है, ये ए बी और एस आर क्या है, पैरेलल है। ठीक है, तो मतलब कि यहाँ पे क्या मिल गया कि ये जो क्वाड्रिलेटरल है इसके जो दोनों पेयर्स है अपोजिट साइड्स के वो क्या है, पैरेलल है, इसलिए ये क्वाड्रिलेटरल प्रूव हो गया कि ये पैरेललोग्राम है। तो बस यहाँ पे देखो यही लिखा है कि नेक्स्ट हमने बोला कि A B and S R, A B and S R are parallel because by construction, therefore quadrilateral A B R S is a parallelogram. तो क्वाड्रिलेटरल ए बी आर एस ये क्या हो गया, पैरेललोग्राम हो गया। अब इस पैरेललोग्राम को हम रेक्टेंगल बताएंगे। तो रेक्टेंगल क्यों बताएंगे, क्योंकि आपको पता होगा कि यहाँ पे ना, यहाँ पे एक चीज चाहिए थी, आपको याद होगा कि हमको यहाँ पे ये 90 डिग्री का एंगल चाहिए। ओके, तो अभी हम क्या करेंगे, इस क्वाड्रिलेटरल को हम दिखाने वाले हैं रेक्टेंगल। तो आपको याद होगा कि अगर कोई क्वाड्रिलेटरल पैरेललोग्राम है और उसका अगर एक एंगल क्या हो जाता है, 90 डिग्री का हो जाता है, तो मतलब वो पैरेललोग्राम अब रेक्टेंगल बन चुका है। देखो पैरेललोग्राम याद करो टेढ़ा होता है, और अगर हमने बोल दिया कि उस पैरेललोग्राम का अरे भाई एक एंगल 90 डिग्री हो गया, तो वो पैरेललोग्राम अब सीधा होके खड़ा हो चुका है और अब वो रेक्टेंगल बन चुका है। तो यहाँ पे हमने बोला बट हमारे पास तो क्या है कि ये जो एंगल एस है वो तो 90 डिग्री है। कहाँ से एंगल एस देखो 90 डिग्री था, बिकॉज ये एंगल तो हमारे ये पूरा जो क्वाड्रिलेटरल है उसका ही एंगल है, रेक्टेंगल का एंगल है, तो ये 90 डिग्री है। तो हमने बस बोल दिया बट एंगल एस तो 90 डिग्री है, तो इसका मतलब कि ये जो quadrilateral A B R S है वो पैरेललोग्राम तो था, बट अब वो रेक्टेंगल बन चुका है, क्योंकि अगर किसी parallelogram, a parallelogram is a rectangle, यहाँ पे लिखा है देखो, a parallelogram is rectangle if its one angle is 90 degree. अगर एक एंगल भी 90 डिग्री है तो वो पैरेललोग्राम रेक्टेंगल हो गया। तो बहुत बढ़िया बात, अब तो मजा ही मजा, झिंगा लाला झिंगा लाला, क्या झिंगा लाला कि ये क्वाड्रिलेटरल को हमने दिखा दिया रेक्टेंगल। अब क्योंकि अगर ये रेक्टेंगल है तो हम दो बातें बोल सकते हैं कि इसके सारे एंगल्स क्या हो गए, 90 डिग्री के हो गए, ठीक है। तो देखो यहाँ पे मैंने बोला था ना कि ये, ये एंगल को 90 डिग्री दिखाना और ये एंगल को 90 दिखाना बहुत जरूरी था हमारा। और दूसरी चीज हमको मिल गई कि ये ए एस और बी आर भी क्या हो गए, कॉन्ग्रेंट हो गए, because they are opposite sides of rectangle. तो यहाँ पे वही लिखा है कि A S is equal to B R because opposite sides of the rectangle are congruent, and second angle S A B and angle R B A is equal to 90 degree. S A B मतलब ये वाला, ये वाला देखो एस ए बी मतलब एंगल ए की बात हो रही है और आर बी ए मतलब एंगल बी की बात हो रही है, ये एंगल की बात हो रही है, ठीक है। तो मतलब कि हमने दिखा दिया जो दिखाना था, मतलब आप समझ गए होगे अभी, ठीक है। तो ये हमारा पहला पड़ाव था। इस पहले पड़ाव ये हमको पहले स्टार्टिंग में लिखना है और जब यहाँ पे ये लिख के हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे आना है और इधर से शुरुआत करनी है, ओके, इधर से शुरुआत करनी है। तो ये हमारा पूरा सोल्यूशन है, ठीक है। उसके बाद आपको पता ही है नेक्स्ट स्टेप क्या होगा कि ये वाला ट्राइंगल लेंगे हम, इस ट्राइंगल में हम क्या करेंगे, अरे रफ हो रहा है, हाँ, इस ट्राइंगल में हम क्या करेंगे, APPLICATION यूज करेंगे, फिर इस ट्राइंगल में हम APPLICATION यूज करेंगे और फिर जो चाहिए वो मिल जाता है। अगर देखो अभी तक नहीं समझा, सच बोल रही हूँ, नहीं समझाना, फिर से देखो प्लीज, फिर से देखो, बड़ा इजी था, हमने कुछ नहीं किया है, बस मैं बस एक लास्ट बार फिर से बता रही हूँ कि आपको यहाँ पे ये जो, ये जो क्वाड्रिलेटरल दिख रहा है ना, इस क्वाड्रिलेटरल को हमको क्या दिखाना है, रेक्टेंगल दिखाना है। तो ये पहले हमने इसको पैरेललोग्राम दिखाया, पहले हमने इसको पैरेललोग्राम दिखाया। पैरेललोग्राम कैसे दिखाया, इसके अपोजिट साइड्स को पैरेलल करके, क्योंकि देखो ये वाली साइड और ये वाली साइड पैरेलल है और ये वाली साइड और ये वाली साइड पैरेलल है, क्योंकि ये कंस्ट्रक्शन से है, ठीक है। तो ये पैरेललोग्राम हो गया, लेकिन उसको रेक्टेंगल बताना था। रेक्टेंगल बताने के लिए क्या बोला कि अगर किसी क्वाड्रिलेटरल, अ, अगर कोई क्वाड्रिलेटरल पैरेललोग्राम है और उसका अगर एक एंगल भी क्या मिलता है, 90 डिग्री मिलता है, मतलब अब वो क्वाड्रिलेटरल पैरेललोग्राम से क्या हो गया है, रेक्टेंगल हो गया है। तो अब ये रेक्टेंगल है तो बड़ी सिंपल सी बात है, अभी ए एस और बी आर इक्वल हो गया और ये जो एंगल है, ये जो एंगल है और ये जो एंगल है वो भी 90 डिग्री हो गया, that is T A is perpendicular to P S मिल गया और T B is perpendicular to Q R मिल गया। देखो एक बात बताती हूँ, ये 90 डिग्री दिखाना बहुत जरूरी था, इसको भी 90 डिग्री दिखाना बहुत जरूरी था। अब आप बोलोगे क्यों? क्योंकि याद करो पीछे हमने क्या किया है, इस ट्रायंगल में APPLICATION यूज किया है और इस ट्रायंगल में भी APPLICATION यूज किया है, और APPLICATION के लिए परपेंडिकुलर सेगमेंट का होना जरूरी है। अगर परपेंडिकुलर नहीं दिखाते, मतलब इधर ये 90 डिग्री नहीं दिखाते, तब तक हम इसमें परपेंडिकुलर नहीं बता, अ, मतलब तब तक हम इसमें APPLICATION नहीं अप्लाई कर पाते, ठीक है। तो अभी पहले मैंने जो बताया ना, हाँ मतलब सॉरी, अब ये जो मैंने बताया ना, इसको अभी देखो और फिर क्या करना, इसको देखना और इन दोनों को कंबाइन करके पूरा सोल्यूशन अच्छे से लिखना। I hope मैंने आपको अच्छे से समझाया है। अगर बच-, समझो कि कुछ बचा कुछ नहीं समझ में आ रहा है, एक दो बार फिर से देखना और अच्छे से समझने की कोशिश करना। मैं लाइव लाइव सेशन जब लूँगी ना, तब और दो तीन बार आपको बता दूँगी, ठीक है। आप उसका टेंशन बिल्कुल भी मत लेना, ठीक है, क्योंकि ये पहली बारी में थोड़ा मुश्किल से ही समझता है, बट आप समझ के लोगे इसको, क्योंकि मैंने इंपॉर्टेंट बोला है इसको। तो इसी के साथ practice set 2.2 हो गया है। प्रॉब्लम सेट के वीडियोस ऑलरेडी हमारे चैनल पे अपलोड है, प्लीज प्रॉब्लम सेट के वीडियोस जरूर देखना, प्लेलिस्ट चेक कर लेना, ठीक है। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye and take care.